हेलो फ्रेंड्स, जीनियस इंस्टीट्यूट में आप सभी लोगों का एक बार फिर से बहुत बहुत स्वागत है। फ्रेंड्स, इस video में हम बात करने वाले हैं photoshop के बारे में, जिसमें आपको Passport Size के photo banana हम सिखाएंगे। तो फ्रेंड्स, देर न करते हुए चलिए शुरू करते हैं। तो फ्रेंड्स, सबसे पहले हमें photoshop को ओपन कर लेना है। photoshop ओपन करने के लिए आपको स्टार्ट बटन पर क्लिक करना है, यहाँ पे सर्च पे टाइप करना है एडोब, और यहाँ पे आइकन आ जाता है। आप यहाँ पे सिंपली क्लिक करके ओपन कर सकते हैं। मैंने पहले से ओपन कर रखा है, मैं यहाँ पे टास्क बार में क्लिक करके यहाँ से photoshop को ओपन कर लेता हूँ। ये हमारे सामने Adobe Photoshop का इंटरफेस कुछ इस प्रकार आता है। आप Adobe Photoshop में वर्जन कोई भी चला रहे हो, चाहे 7.0 चला रहे हो या सी एस थ्री चला रहे हो या पी एस टू चला रहे हो, कोई भी चला रहे हो, लेकिन काम सबका सिंपल एक ही जैसा होता है, लगभग सारे टूल्स एक ही जैसे होते हैं। तो फ्रेंड्स, हम इस video में जानेंगे कि Passport Size का photo कैसे बनाते हैं। तो सबसे पहले आपको यहाँ पे फाइल में जाना है। फाइल में जाने के बाद यहाँ से ओपन पर क्लिक कर लेना है। मैं यहाँ जूम करके दिखा देता हूँ आपको। यहाँ पे ओपन पर क्लिक करना है। ओपन पर क्लिक करने के बाद यहाँ पर आपको जो भी फ़ोटो आपको बनानी है उस फ़ोटो को यहाँ पे क्या करना है, क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद यहाँ से ओपन कर लेना है और आपके सामने ये photoshop के अंदर ये फ़ोटो ऐड हो जाती है। आपको यहाँ पे सिंपली क्लिक करके यहाँ पर ये मैं जूम करके आपको दिखा देता हूँ। यहाँ पे क्लिक करके आप फ़ोटो को फुल में स्ट्रेच कर सकते हैं, यानी कि बड़ा कर सकते हैं। उसके बाद अपने कीबोर्ड से कंट्रोल के साथ प्लस दबाएंगे तो इस फ़ोटो को आप बड़ा कर सकते हैं और कंट्रोल माइनस दबाएंगे तो अपने फ़ोटो को छोटा कर सकते हैं। इसके बाद हमें क्या करना है, इस फ़ोटो को हमें करना है साफ़। साफ़ करने के लिए इसको थोड़ा सा ब्राइटनेस वगैरह इसमें सही कर लेनी है हमें, जो ये है इसको सही करने के लिए आपको क्या करना है, सिंपली आपको अपने कीबोर्ड से कंट्रोल के साथ एम दबाना है और यहाँ पे कर्व टूल आ जाता है। कर्व टूल आने के बाद आपको ये लाइन दिख रही होगी। इस लाइन पे आप जहाँ इसको ऊपर या नीचे करेंगे तो नीचे की तरफ ले जाएंगे तो डार्क होगा और ऊपर की तरफ ले जाएंगे तो लाइट होगा। आपको अपने हिसाब से एडजस्ट कर लेना है, बहुत ज़्यादा ऊपर की तरफ नहीं बढ़ाना है और ओके कर देना है। उसके बाद दूसरी साइड की होती है, आप कंट्रोल प्लस बी दबा सकते हैं। कंट्रोल प्लस बी से क्या होता है, कलर बैलेंस होता है और यहाँ से आप इसकी थिकनेस को थोड़ा बहुत इधर उधर एडजस्ट कर सकते हैं अपनी इच्छा के अनुसार। जितने पे आपको एडजस्ट करना है उतने पे आप आराम से एडजस्ट कर सकते हैं और ओके कर सकते हैं। उसके बाद आपको अपने कीबोर्ड से कंट्रोल के साथ एल दबाना है तो यहाँ पे लेवल्स आ जाता है और यहाँ पर लेवल्स को भी आप थोड़ा सा इधर उधर घटा बढ़ा सकते हैं। कोई ज़रूरी नहीं कि इसमें जितने भी पॉइंट दिए हैं उन सब में आपको घटाना बढ़ाना है। आप जितने पे एडजस्ट करना चाहें उतने पे आप एडजस्ट कर सकते हैं और सिंपली ओके कर सकते हैं। इसके बाद और साइड की होती है कंट्रोल प्लस you होता है। यहाँ पे सेचुरेशन यहाँ पे दिया रहता है। यहाँ पे मास्टर में एडिट, अ, जो दिए रहते हैं बहुत सारे, जैसे मास्टर है, रेड्स है, येलो है, ग्रीन, साइकन या जो भी कलर दिए रहते हैं उसमें आपको अगर कोई चीज़ चेंजिंग करनी है, जैसे येलो में कोई चेंजिंग करनी है तो आप यहाँ से सिंपली अपने फ़ोटो में थोड़ा बहुत इधर उधर घटा बढ़ाकर अपने हिसाब से एडजस्ट कर सकते हैं। उसके बाद आपको सिंपली ओके कर देना है।
इतना कर लेने के बाद हमें अब क्या करना है, ये जितनी भी मैंने शॉर्ट की बताई है वो आप यहाँ पे इमेज में जाएंगे। इमेज में जाने के बाद यहाँ पे एडजस्टमेंट में जाएंगे तो यहाँ पे सब लिखा हुआ है। कंट्रोल एल से लेवल आता है, कंट्रोल एम से कर्व टूल आता है, कंट्रोल we से कलर बैलेंस आता है और कंट्रोल you से सेचुरेशन आता है। अब यहाँ पे क्या करना है आपको, यहाँ पे और भी शॉर्ट की दी है, जैसे shift control L, alt shift control L, shift control B, control M, ये सारी चीज़ें दी हैं। तो आप ये ऑटोमेटिक भी कर सकते हैं। जैसे मैं यहाँ पे कंट्रोल और शिफ्ट के साथ एल दबाता हूँ तो ये ऑटोमेटिक लेवल्स में आ जाता है। मैं कंट्रोल के साथ शिफ्ट दबाकर बी दबाता हूँ तो ये भी ऑटोमेटिक आ जाता है। अगर इसको आपको हटाना है, बैक करना है, तो आप कंट्रोल के साथ जेड दबाएंगे तो एक स्टेप आप बैक हो जाएंगे। उसके बाद सिंपली अब हमें क्या करना है, अब हमें Passport Size ki Photo काटनी है। तो फ़ोटो काटने के लिए आपको यहाँ पे क्लिक करना है। यहाँ पे देखिए क्रॉप टूल दिया गया है, ये आप अपने कीबोर्ड से सी दबाएंगे तब भी आपका क्रॉप टूल क्या हो जाएगा, सेलेक्ट हो जाएगा। क्रॉप टूल सेलेक्ट होने के बाद आपके सामने यहाँ पे पहले ये मैंने साइज़ डाल रखा है। अगर आपके पास साइज़ नहीं है, मान लीजिए यहाँ से मैंने साइज़ सब हटा दिया है, विड्थ और हाइट सारी चीज़ें हटा दी, तो आप यहाँ से साइज़ को डाल सकते हैं जो Passport Size का फ़ोटो का साइज़ होता है। तो यहाँ पे मैं डाल देता हूँ 1.2 इंच और हाइट में डाल देता हूँ यहाँ पे 1.5 इंच। यहाँ पे I N लिख देंगे और टैब दबा देंगे तो यहाँ से दूसरे स्टेप में चला जाएगा। यहाँ रेजुलेशन आपको ध्यान देना है कि 300 ही रखना है। उसके बाद फ्रेंड्स यहाँ पे साइज डाल लेने के बाद आपको क्या करना है, आपको यहाँ से सिंपली नीचे की तरफ माउस के लेफ्ट बटन को दबाकर नीचे की तरफ ड्रैग करना है और यहाँ पे छोड़ देना है। उसके बाद आप अपने हिसाब से इस फोटो को ऊपर नीचे दाएं बाएं करके या फिर कीबोर्ड में right up arrow down arrow की ये सब सारी चीज़ें दी रहती हैं, वहाँ से आप आराम से इसको एडजस्ट कर सकते हैं। और यहाँ पे या तो आप यहाँ पे क्लिक करके इसको ओके कर देते हैं या फिर आप अपने कीबोर्ड से एंटर की दबा देंगे तब भी ये फ़ोटो क्या हो जाएगी, आपकी क्रॉप हो जाएगी। अब इसको, इस फोटो को थोड़ा सा बड़ा कर लेना है, कंट्रोल के साथ प्लस दबाएंगे तो फोटोज़ क्या हो जाएगी, बड़ी हो जाएगी। उसके बाद इसमें हमें बॉर्डर लगाना है। तो बॉर्डर लगाने के लिए आपको सबसे पहले इसको सेलेक्ट करना होता है। तो सेलेक्ट करने के लिए आप अपने कीबोर्ड से कंट्रोल के साथ ए दबाएंगे तो पूरी फ़ोटो क्या हो जाएगी, सेलेक्ट हो जाएगी। अब यहीं पे इस फोटो के अंदर क्या है, अब आप अगर राइट क्लिक करते हैं तो यहाँ पे देखो सबसे नीचे दिया गया है स्ट्रोक। इस स्ट्रोक पे जब क्लिक करेंगे तो यहाँ पे आपके सामने विथ आती है। तो जो बॉर्डर लगा, लगता है फ़ोटो के चारों तरफ से, उसकी विथ आप घटा या बढ़ा सकते हैं। मैं यहाँ पे 5 रखा हूँ, तो आप भी कोशिश करिए कि 5 या 5 से कम ही रखिए, 2 या 3 ऐसे इससे ज़्यादा नहीं रखनी है। अगर इससे ज़्यादा रखेंगे तो क्या होगा, उसमें बहुत मोटा सा बॉर्डर दिखेगा और वो फ़ोटो दिखने में अच्छी नहीं लगेगी। तो मैं यहाँ पे बॉर्डर का कलर सेलेक्ट कर लेता हूँ। आप जो भी कलर लेना चाहें, रेड या ग्रीन, ब्लैक, ब्लू, जो भी लेना है वो ले लें। मैं यहाँ पे ब्लैक कलर ले लेता हूँ, यहाँ पे सेलेक्ट कर लेता हूँ और ओके कर देता हूँ। ओके करने के बाद यहाँ पे ओके कर देता हूँ। ओके करने के बाद ये हमारा बॉर्डर जो है इस फ़ोटो पे अप्लाई हो चुका है। अब सिंपली हमें करना क्या है, अब हमें Passport Size की हमने फ़ोटो तो बना ली, लेकिन अब हमें इसको नए पेज में लेकर जाना है और वहाँ पे बहुत सारी फ़ोटो बनानी है। तो क्या करना है, अपने कीबोर्ड से कंट्रोल के साथ ए दबाना है तो ये ऑल सेलेक्ट हो जाएगा। उसके बाद कम कीबोर्ड से कंट्रोल के साथ सी दबाएंगे, यानी कंट्रोल प्लस सी करेंगे तो ये फ़ोटो क्या हो जाएगी, कॉपी हो जाएगी। कॉपी होने के बाद आपको नए पेज में लेकर जाना है तो कंट्रोल के साथ एन दबाएंगे तो यहाँ पे न्यू पेज का ऑप्शन आ जाता है और यहाँ से आप अपने इच्छा के अनुसार दो बाई तीन का या चार बाई छः का या पाँच बाई सात या आठ दस में जो भी आपको साइज़ में निकालना है। मैं यहाँ पे ए फोर साइज़ में फ़ोटो बनाने वाला हूँ तो यहाँ पे ए फोर पे क्लिक कर लेता हूँ और यहाँ पे ए फोर साइज़ का पेज ले लेता हूँ और इसके थोड़ा सा इसको बड़ा कर लेता हूँ और कंट्रोल प्लस के द्वारा इस पेज को हम थोड़ा सा बड़ा कर लेते हैं। उसके बाद जो मैंने यहाँ पे कंट्रोल ए और कंट्रोल सी के द्वारा फ़ोटो को कॉपी किया था, अब यहाँ पे आप दूसरे पेज में जो नया पेज आपने बनाया है उस पर आप क्लिक करके कंट्रोल के साथ वी दबाएंगे तो यहाँ पे वो फ़ोटो क्या हो जाएगी, पेस्ट हो जाएगी। पेस्ट होने के बाद यहाँ पे देखिए आपकी फ़ोटो सेंटर में आ चुकी है। अब इसको यहाँ पर लेकर जाना है कॉर्नर में, तो क्या करेंगे, यहाँ पे मूव टूल पे क्लिक करेंगे। यहाँ पे photoshop में मूव टूल दिया है, ये आपका वी दबाने से आता है, यानी कि कीबोर्ड में वी दिया होता है, we for when, और जैसे ही आप कीबोर्ड से वी दबाएंगे तो यहाँ पे आपका मूव ऑटोमेटिक सिलेक्ट हो जाएगा। और यहाँ पे देखिए अगर आपके एक चेक बॉक्स नहीं आ रहे हैं, मान लीजिए ये सब जो चारों तरफ से बॉक्स नज़र नहीं आ रहा है आपके उसमें photoshop में, तो यहाँ पे देखिए आपके टिक नहीं लगे होंगे। अगर टिक नहीं लगे तो आपको क्या है, इस दोनों में टिक लगा लेना है। उसके बाद यहाँ पे आप देखिए कि यहाँ से थोड़ा सा ये ध्यान देना है कि यहाँ पे लाइन पर हमें नहीं क्लिक करना है, ना तो इस पॉइंट पे क्लिक करना है, ना इस पॉइंट पे क्लिक करना है। हमें जहाँ पे ये ब्लैंक एरिया दिख रहा है, मैं यहाँ पे जूम करके दिखा देता हूँ। यहाँ पे जो ब्लैंक एरिया दिख रहा है ये चारों तरफ से, यहाँ कहीं भी क्लिक करके आप इस फोटो को ड्रैग कर सकते हैं, ऊपर नीचे ले जा सकते हैं। मैं यहाँ से इसको थोड़ा सा ड्रैग कर लेता हूँ और अपने कीबोर्ड में डाउन एरो की या अप एरो की के द्वारा इसको सेट कर लेता हूँ। सेट करने के बाद अब क्या करना है आपको, यहाँ से मैं थोड़ा सा सेट कर देता हूँ। अब आपको अपने कीबोर्ड से अल्ट दबा के इसकी कॉपी बना लेनी है। जैसे ही अल्ट दबा के खींचेंगे तो ये क्या है, इसकी कॉपी बन जाती है। बट ये क्या है, ऊपर नीचे आ रहा है, तो इसको बराबर करने के लिए आप डायरेक्ट अल्ट के साथ शिफ्ट भी दबा दीजिए, तो ये क्या है, ये ऊपर नीचे का जो पोर्शन होता है वो एकदम बराबर कर देता है। और अपने कीबोर्ड से अल्ट और शिफ्ट के द्वारा जब ड्रैग करेंगे तो ये एकदम बराबर आएगी। और अब आपको माउस के क्लिक को छोड़ देना है, उसके बाद आप कीबोर्ड से शिफ्ट और अल्ट को भी छोड़ देंगे। उसके बाद इस फोटो को और इस फोटो को क्या करना है, मर्ज करना है, तो इसके लिए आपको कंट्रोल के साथ ई दबाना है, तो ये फ़ोटो दोनों क्या हो जाएंगी, आपस में मर्ज हो जाएंगी, यानी कि जॉइंट हो जाएंगी, एक लेयर में जुड़ जाएंगी। अब आपको दो फोटो यहाँ पर लेकर आनी है, तो आप शिफ्ट और अल्ट दोनों दबा के जैसे ही ड्रैग करेंगे तो ये दोनों फ़ोटो साथ में आप एडजस्ट कर सकते हैं, अपनी इच्छा के अनुसार जितने पे चाहे उतने पे एडजस्ट कर सकते हैं। मैं यहाँ से आगे और इसकी लेयर बना लेता हूँ यहाँ पे, और यहाँ पे फ़ोटोज़ को ड्रैग कर लेता हूँ। यहाँ पे ड्रैग करने के बाद एक लेयर ये हो गई, एक लेयर ये हो गई और एक लेयर ये हो गई। अब इस वाली लास्ट वाली लेयर पे क्लिक करके इसको हमें क्या करना है, दो बार कंट्रोल ई कर लेना है ताकि ये जितनी भी लेयर बनी हुई है वो सब क्या हो जाए, आपस में जॉइंट हो जाए। उसके बाद आपको क्या करना है, शिफ्ट के साथ अल्ट दबाकर अगर और भी फोटोज इसमें बनानी है तो आप इसे नीचे ड्रैग कर दीजिए और ड्रैग कर दीजिए। जितनी बार आप ड्रैग करेंगे उतनी बार आप इसमें आराम से फ़ोटोज़ को ऐड कर सकते हैं। कंट्रोल ई के द्वारा फ़ोटोज़ को मर्ज कर दिया जाता है। मैंने यहाँ से यहाँ तक दोनों लेयर को मर्ज कर दिया। अब शिफ्ट अल्ट के द्वारा हम इनको ड्रैग कर लेते हैं और अपने कीबोर्ड से इसको एडजस्ट कर लेते हैं और यहाँ से मैं यहाँ पे क्लिक करके इसको कंप्लीट कर देता हूँ। अब ये जो है हमारी Passport Size की फ़ोटोज़ क्या हो गई, रेडी हो चुकी हैं। अब आपको सिंपली प्रिंट करना है तो आप फाइल में जाकर भी यहाँ से प्रिंट कर सकते हैं। प्रिंट विथ प्रीव्यू, जैसे ही प्रिंट विथ प्रीव्यू पे क्लिक करेंगे यहाँ पे आपके सामने प्रिंट का ऑप्शन आ जाएगा। अब आपको क्या है, यहाँ पे ऊपर कट रहा है, नीचे कट रहा है, तो इसमें आपको सिंपली कहाँ क्लिक करना है, यहाँ पे स्केल टू फिट मीडिया लिखा हुआ है, यहाँ पर आपको क्या कर देना है, टिक लगा देना है। तो ये क्या है, ऑटोमेटिक जो भी फ़ोटो थे वो एडजस्ट हो जाएंगे और आपको सिंपली प्रिंट पे क्लिक करना है। यहाँ पे जो भी आपका प्रिंटर लगा होगा उस प्रिंटर को ऐड कर लेना है। उस प्रिंटर पे क्लिक करके अपनी प्रॉपर्टीज सेट करके और प्रिंट फ़ोटो को प्रिंट कर लेना है। तो फ्रेंड्स, ये वीडियो आपको कैसी लगी? अगर अच्छी लगी हो तो लाइक करिए, शेयर करिए और हमारे यूट्यूब चैनल पर पहली बार विजिट कर रहे हैं तो हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करिए। फिर मिलते हैं, तब तक के लिए अगले video में, तब तक के लिए धन्यवाद।